हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज का हमारा विषय है dhaan ki unnat kheti, paddy farming. Rice की जो farming है, dhaan ki kheti कब और कैसे करना चाहिए, बासमती वैरायटी के बारे में बतलाएंगे, जो रिसर्चेबल वैरायटी हैं उनके बारे में बतलाएंगे और जो हाइब्रिड किस्में हैं इनके बारे में भी डिटेल से बतलाएंगे, जिनका उत्पादन बहुत ही लाजवाब है, सुंदर बहुत ही प्रोडक्शन है। और इन वैरायटी की खासियत ये है कि इन वैरायटी पर रोग बीमारी कम आती हैं, ज़्यादा फुटाव देखने के लिए मिलता है। तो धान की पैदावार बढ़ाने के लिए कैसे खेत की तैयारी करना है, संतुलित खाद की मात्रा, जो रोग आते हैं उन रोगों को आप कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, इसके लिए स्प्रे शेड्यूल, वैरायटी और प्रति एकड़ सीड्स की क्वांटिटी जो आप वैरायटी लगा रहे हैं, कैसे आपको नर्सरी तैयार करना है, इरिगेशन, फर्टिगेशन के साथ साथ संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से शेयर करने वाले हैं, तो वीडियो पर बने रहिए। आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक ज़्यादा से ज़्यादा करें और किसान भाइयों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके इस वीडियो का, इस मुहिम का हिस्सा बने और चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं। dhaan ki kheti सबसे पहले टाइमिंग, और हर एक फसल के लिए टाइमिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। भारत में dhaan ki kheti दोनों सीजन में की जाती है, लेकिन खरीफ सीजन में सर्वाधिक धान की खेती की जाती है। और इसके लिए जो सही टाइमिंग है 20 मई से लेकर 20 जुलाई के मध्य आपको पौधरोपण कर देना चाहिए। जलवायु और तापमान के ऊपर दोस्तों बात करते हैं तो इसके लिए यानी dhaan ki kheti के लिए समशीतोष्ण जलवायु काफ़ी ज़्यादा उपयुक्त रहती है और नॉर्मल जो टेम्परेचर रहता है औसत 18 से 20 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम 35 से 38 डिग्री सेल्सियस का जो टेम्परेचर रहता है काफ़ी अनुकूल माना जाता है। भूमि और खेत की तैयारी के ऊपर बात करें तो जल भराव वाली जो भूमि होती है, खासकर काली दोमट है, मटियार भूमि है, चिकनी दोमट भूमि काफ़ी ज़्यादा उपयुक्त रहती है। इसके अलावा मृदा की पीएच वैल्यू साढ़े पाँच से साढ़े सात तक चल जाती है। यदि साढ़े सात से अधिक मृदा की पीएच वैल्यू अधिक एल्कलाइन सॉइल है तो फिर 50 किलोग्राम जिप्सम जब खेत की तैयारी कर रहे हों उस समय दोस्तों आपको खेत की तैयारी करते समय 50 केजी जिप्सम का प्रयोग करना चाहिए। और खेत की तैयारी एक से दो बार कल्टीवेटर, रोटावेटर से मिट्टी को ठीक तरीके से भुरभुरी करा लेना है। और जो बेसल डोज है दोस्तों, अगर हम प्राइमरी न्यूट्रिएंट के ऊपर बात करें तो गोबर की खाद दो ट्रॉली, npk बारह बत्तीस सोलह सौ किलोग्राम और रीजेंट दीमक की समस्या यदि होती है तो रीजेंट जीआर दानेदार इंसेक्टिसाइड पाँच किलोग्राम। इस कॉम्बिनेशन को भी आप ले सकते हैं या फिर गोबर की खाद दो ट्रॉली, एसएसपी सौ के जी, डीएपी तीस के जी, एमओपी तीस के जी, इन दोनों में से कोई एक कॉम्बिनेशन को यदि धान की फसल पर जब खेत की तैयारी कराते हैं उस समय प्रयोग करेंगे तो बेहतरीन तरीके से हमको रिजल्ट देखने के लिए मिलेगा। धान की खेती आप कर रहे हैं तो खेत की तैयारी किस प्रकार कराना चाहिए, इसके लिए दोस्तों पडलिंग कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, यानी रोटावेटर से या फिर कुछ इस प्रकार जो कि आप वीडियो पर कृषि यंत्र देख रहे हैं, इस प्रकार खेत की मचाई यानी पडलिंग आपको कराना चाहिए। इससे क्या फ़ायदा होता है, मचाई कराने से क्या फ़ायदा होता है? पहला फ़ायदा तो ये है कि खरपतवार पूरी तरह कंट्रोल हो जाते हैं, खरपतवार का जमाव नहीं हो पाता है। इसके अलावा पौधरोपण करने में आसानी होती है और पैदावार बढ़ती है। तो खेत की तैयारी पडलिंग कुछ इस प्रकार आपको करा लेना चाहिए जो कि आप वीडियो पर देख रहे हैं। खेत की मचाई करने से ध्यान रखिए दोस्तों, खरपतवार का जमाव नहीं होता है। उसके बाद आप पौधरोपण कर सकते हैं। बात करते हैं दोस्तों उन्नतशील किस्में। तो किस्में दो प्रकार की होती हैं, मोटा धान यानी hybrid dhan और basmati dhaan. तो सबसे पहले बात करते हैं कि आप hybrid dhan यदि लगा रहे हैं, यदि दोस्तों आपके एरिया पर जो भूमि है थोड़ा सा कम उपजाऊ भूमि है या फिर सिंचाई के साधन अच्छे नहीं है या फिर आपके एरिया पर जो बरसात है वो बहुत ही कम होती है, तो ऐसी कंडीशन पर आप मोटी धान को लगा सकते हैं, hybrid dhan को लगा सकते हैं। तो इसके लिए आपको हम चार पांच वैरायटी के नाम बतलाएंगे जो कि हाइब्रिड हैं और काफ़ी अच्छा उत्पादन देने वाली किस्मों में से एक हैं। तो सबसे बेस्ट जो हाइब्रिड किस्में हैं वो है धान की जो दोस्तों चौंसठ चवालीस वैरायटी है, यह बी एल बी के प्रति काफ़ी हद तक सहनशील वैरायटी है। इस वैरायटी पर बी एल बी का प्रकोप बहुत ही कम देखने के लिए मिलता है और 130 से 135 दिन में तैयार हो जाती है। इसके अलावा पायोनियर की सत्ताईस पी इकतीस के नाम से आती है जो कि 125 से 130 दिन में तैयार हो जाती है और एक एकड़ में 6 किलोग्राम की रिक्वायरमेंट पड़ने वाली है सीड्स की। इसके अलावा आरआईएस की इकसठ उनतीस gold के नाम से आती है बायर कंपनी की, जो कि 120 दिन में तैयार हो जाती है और पौधे की हाइट अधिकतम 100 सेंटीमीटर होती है। हाइब्रिड की एक और किस्में हैं जे के बीस बयासी, एक सौ पंद्रह से एक सौ बीस दिन में तैयार हो जाती है और इंडो अमेरिकन की इंडम दो सौ डैश जीरो बाईस के नाम से आती है जो कि 100 से 105 दिन में तैयार हो जाती है। तो यह हाइब्रिड किस्में हैं सबसे बेस्ट चौंसठ चवालीस gold जो वैरायटी, ये काफ़ी बढ़िया वैरायटी लगी है। इस वैरायटी की एक और खासियत है कि इसका जो दाना है बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बल्कि पतला लंबा होता है। यदि आप हाइब्रिड को लगा रहे हैं तो इस किस्म पर आप जा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं basmati dhaan.
जिनका जो दाना होता है वो पतला होता है, काफ़ी सुगंधित होता है और खाने में काफ़ी ज़्यादा बेस्ट होता है, स्वादिष्ट होता है। तो बासमती धान को आप लगा सकते हैं। इसके लिए सबसे बेस्ट जो किस्में हैं, सबसे अच्छा उत्पादन देने वाली किस्में हैं, जिन पर रोग बीमारी के प्रति सहनशील किस्में हैं, रोग बीमारी कम आती हैं। जैसे पी बी अठारह छियासी वैरायटी नई वैरायटी है, जो कि नई इम्प्रूव वैरायटी है, काफ़ी ज़्यादा विकसित की गई है। अन्य वैरायटी को मिक्स करके, मर्ज करके सोलह छियासी वैरायटी भी किसानों तक आराम आराम से पहुंच जाएगी। इसके अलावा पीबी पूसा बासमती अठारह सौ सैंतालीस वैरायटी है, पीबी अठारह सौ पचासी वैरायटी। इसके अलावा पीबी सोलह सैंतीस को आप लगा सकते हैं, पीबी सत्रह अठारह को लगा सकते हैं, पीबी पंद्रह जीरो नौ है, पीबी सत्रह अट्ठाईस और पूसा बासमती ग्यारह इक्कीस को लगा सकते हैं। अब पूसा बासमती पुरानी किस्म है, लेकिन इस वैरायटी पर काफ़ी ज़्यादा बीमारी का प्रकोप देखने के लिए मिलता है। तो जो ग्यारह इक्कीस वैरायटी है दोस्तों पूसा बासमती, इसको इम्प्रूव करके सत्रह अठारह बनाई गई थी, जो न्यू इम्प्रूव वैरायटी है, और सत्रह अठारह वैरायटी को इम्प्रूव करके अठारह सौ पचासी वैरायटी बनाई गई थी। अब अठारह जो पचासी वैरायटी है, इस पर भी रोग बीमारी का प्रकोप कम देखने के लिए मिलता है। तो इन किस्मों को आप लगा सकते हैं, काफ़ी बढ़िया रिजल्ट देखने के लिए मिलेगा। अभी की जो इम्प्रूव वैरायटी हैं वो अठारह सौ छियासी, अठारह सौ सैंतालीस और अठारह सौ पचासी वैरायटी ये अभी की न्यू वैरायटी हैं। तो इनका जो सीड्स है किसानों तक धीरे-धीरे पहुंच जाने वाला है। तो इन किस्मों को आप आने वाले समय में लगा सकते हैं, यदि उपलब्ध है तो बहुत अच्छी बात है। तो अपनी भूमि के हिसाब से, जलवायु के हिसाब से, बरसात के हिसाब से, कैसी बरसात आपके एरिया में होती उस हिसाब से यदि आप धान की वैरायटी का चुनाव और सिलेक्शन करेंगे तो बेहतर तरीके से आप धान की फसल से प्रोडक्शन निकाल पाएंगे। प्रति एकड़ सीड्स के ऊपर दोस्तों बात करते हैं, एक एकड़ में अब आपको नर्सरी तैयार करना पड़ेगा। तो एक एकड़ में यदि आप नर्सरी तैयार कर रहे हैं तो चार किलोग्राम से लेकर छः किलोग्राम सीड्स की रिक्वायरमेंट पड़ने वाली है। अब नर्सरी की बात चल रही है, पौधशाला की बात चल रही है, तो वीडियो पर बात कर लेते हैं दोस्तों कि कैसे आपको नर्सरी तैयार करना है, कैसे आपको पौधे तैयार करना चाहिए। आइए दोस्तों बात करते हैं। ज़मीन से एक फीट ऊंचाई में आपको बेड तैयार कराना है। मिट्टी को भुरभुरी करा लीजिए और जो खेत है जहां पर आप नर्सरी तैयार कर रहे हैं, डीएपी, गोबर की खाद, एसएसपी, एमओपी का प्रयोग करना चाहिए। बीजों की बुआई करें और नर्सरी पर यदि बरसात ना हो रही हो, पानी ना गिर रहा हो तो आवश्यकता अनुसार स्प्रिंकलर से आप सिंचाई कर सकते हैं। अब नर्सरी तैयार तो हम कर रहे हैं, लेकिन ध्यान आपको ये रखना है दोस्तों कि पीलापन की समस्या ना आए, पौधा अच्छे से बढ़वा ले, ज़्यादा से ज़्यादा रेशेदार जड़ों युक्त का जो डेवलप है, विकास अच्छे से हो, तो पौधशाला स्वस्थ तैयार करने के लिए जब 10 से 12 दिन के आसपास की नर्सरी हो जाती है तो ह्यूमिक एसिड npk उन्नीस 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 घुलनशील खाद का स्प्रे कर दीजिए, बेहतर रिजल्ट देखने के लिए मिलेगा। अब नर्सरी दोस्तों एक और समस्या आती है नर्सरी पर, पौधशाला पर इंसेक्ट की। इसके लिए इमिडाक्लोप्रिड का स्प्रे ले सकते हैं या फिर डाउ एग्रोसाइंस की डेलीगेट इंसेक्टिसाइड आती है, इसका भी दोस्तों आप आवश्यकता अनुसार स्प्रे ले सकते हैं। तो इस हिसाब से यदि आप नर्सरी तैयार करेंगे तो मात्र दोस्तों एक महीने पर आपकी स्वस्थ हरी भरी नर्सरी तैयार हो जाएगी। पौधरोपण के ऊपर दोस्तों बात करते हैं तो प्लांटेशन किस प्रकार करना चाहिए। देखिए पडलिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो इसके काफ़ी फ़ायदे हैं, वो आपको किसी अगली वीडियो पर बतलाएंगे। बात करते हैं प्लांटेशन, तो पौधरोपण है दोस्तों, तो पौधे से पौधे की आपको दूरी रखनी है 10 से 15 सेंटीमीटर और लाइन से लाइन की दूरी 20 सेंटीमीटर रखनी चाहिए। गहराई के ऊपर बात करें तो पौधे को 5 से 7 सेंटीमीटर गहराई पर आपको प्लांटेशन करना चाहिए। 5 सेंटीमीटर गहराई काफ़ी बढ़िया डेप्थ मानी जाती है, तो इस हिसाब से आपको प्लांटेशन करना चाहिए, जो कि आप वीडियो पर देख रहे हैं। अब प्लांटेशन दोस्तों आप कर रहे हैं तो कम से कम 5 से 6 इंच कम से कम पानी खेत में भरा होना चाहिए, खेत में पानी खड़ा होना चाहिए, उसके बाद ही दोस्तों आपको प्लांटेशन करना चाहिए। प्लांटेशन करने के बाद जब 5-6 दिन हो जाए तो हल्का सा पानी निकाल दीजिए, 1-2 दिन की धूप लगा लीजिए, फिर उसके बाद वापस से पानी भर दीजिए और फिर उसके बाद जो भी फर्टिगेशन शेड्यूल है उसको चलाइए। अब जब पौधरोपण आप कर रहे हैं, पडलिंग कर रहे हैं, उस समय बेसल डोज जो खादों के नाम बतलाए हैं उन सभी को मिक्स करके खेत पर भड़काव कर दीजिए, ब्रॉडकास्ट कर दीजिए और उसके बाद खेत तैयार करके प्लांटेशन कर दीजिए, पौधरोपण कर दीजिए। फिर उसके बाद दोस्तों जो आगे की प्रोसेस है उसके बारे में तो बतलाएंगे, लेकिन नर्सरी जब आप तैयार कर रहे हैं, बीज उपचार सीड्स ट्रीटमेंट आपको सी एम सेवेंटी फाइव यानी कार्बेंडाजिम प्लस मैंकोजेब, एक तो जो फंगिसाइड आती है जैसे यू पी एल कंपनी की साफ फंगिसाइड आती है, एक किलोग्राम बीजों को पाँच ग्राम फंगिसाइड से यदि आप बीज उपचार करेंगे तो अंकुरण, जर्मिनेशन और स्वस्थ बढ़वार देखने के लिए मिलने वाली है। तो इसके लिए बीज उपचार करना बेहद ज़रूरी है। तो बीज उपचार आपने कर लिया, उसके बाद दोस्तों आपको 40 मिनट तक छांव में सुखाना है, फिर उसके बाद आपको बुआई करके प्रॉपर आपको सिंचाई करनी चाहिए। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं खरपतवार की रोकथाम। यदि आपकी फसल पर फिर भी यदि आपने पडलिंग कराई है फिर भी खरपतवार देख रहे हो तो इसके लिए मजदूर लगवा कर दोस्तों आप खरपतवार को रिमूव कर सकते हैं, खरपतवार को बाहर कर सकते हैं खेत से। यदि दोस्तों आपकी धान की फसल पर सांवा या फिर अन्य खरपतवार का प्रकोप कुछ ज़्यादा ही है और कंट्रोल के बाहर है तो फिर आप आवश्यकता अनुसार खरपतवार नाशक का भी स्प्रे कर सकते हैं। जब खरपतवार 3-4 पत्ती के दिख रहे हों तब आप दोस्तों पीआई की नॉमिनी गोल्ड बिस्पायरिबैक सोडियम 10% एस एल एक एम एल लेना है और पीआई कंपनी की लेगेसी खरपतवार नाशक आती है 300 एम एल, इन दोनों को मिक्स करें, 200 लीटर पानी में घोल करके यदि स्प्रे करेंगे तो बेहतरीन आपको रिजल्ट देखने के लिए मिलने वाला है। तो इस हिसाब से दोस्तों आपको खरपतवार नाशक का स्प्रे करना चाहिए और जब भी आप खरपतवार नाशक का स्प्रे कर रहे हैं फसल को झटका आएगा और हो सकता है उत्पादन भी थोड़ा घट जाए। तो जहाँ तक संभव हो तो खरपतवार नाशक का स्प्रे नहीं बल्कि मजदूरों की मदद से निराई गुड़ाई करनी चाहिए और यदि खरपतवार हैं तो मजदूर लगाकर खेत से बाहर खरपतवार को कर दीजिए। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं स्प्रे शेड्यूल। अब देखिए हमारी धान की फसल पर कई प्रकार की बीमारी आती हैं, चाहे सीड ब्लाइट हो, बीएलबी हो, बैक्टीरिया लीफ ब्लाइट है या फिर सीड ब्लाइट है या फिर BPH का प्रकोप है, तो कई प्रकार की समस्याएं आती हैं और स्टार्टिंग पर लीफ स्पॉट, तना छेदक, इनकी समस्या आम समस्या है। तो आइए बात करते हैं कौन कौन सी समस्याएं हमारी धान की फसल पर आ सकती हैं। तो इनका कंट्रोल भी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो बीमारी के ऊपर हम सबसे पहले समझते हैं। तो बीमारियों के ऊपर अगर दोस्तों हम बात करें तो प्रमुख रूप से भूरा माहू यानी जो BPH है, ब्राउन प्लांट हॉपर जिसे फुदका के नाम से भी जानते हैं, इसके अलावा green leaf hopper है, सीड ब्लाइट है, ब्लास्ट है, हल्दी रोग, तना छेदक और पत्ता लपेट के साथ साथ कई प्रकार की बीमारी का प्रकोप देखने के लिए मिलता है। जड़ों में बाइट लट की भी समस्या देखने के लिए मिलती है और भी कई प्रकार के इंसेक्ट हैं, तो इनको कंट्रोल करना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसके लिए रोग और बीमारी के हिसाब से हम सबसे पहले स्प्रे शेड्यूल बतलाते हैं दोस्तों, तो ध्यान से सुनिए और समझिए। यदि तना छेदक पत्ता लपेट का प्रकोप है धान की फसल पर तो कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड का आप स्प्रे कर सकते हैं, 15 लीटर पानी में घोल करके स्प्रे करना चाहिए। इसके अलावा BPH के लिए प्रिवेंटिव में जो ऑक्सीन आती है 100 ग्राम आपको प्रति एकड़ की दर से स्प्रे कर सकते हैं। इसके अलावा रोग आने के बाद चेस या फिर पेक्सालोन दोनों में से कोई एक का स्प्रे कर सकते हैं। चेस को 200 ग्राम प्रति एकड़ या फिर पेक्सालोन को चौरानबे एम एल प्रति एकड़ की दर से आप स्प्रे कर सकते हैं। तो ये तो बात हो गई यदि BPH का प्रकोप है। इसके अलावा सीड ब्लाइट है, BLB है या फिर ब्लास्ट है, तो इसके लिए बायर कंपनी की नेटिवो का यानी 15 ग्राम नेटिवो को स्प्रे कर दीजिए 15 लीटर की दर से। यदि धान की फसल पर हल्दी रोग है, पत्ती झंडा रोग है, तो इसके लिए प्रोपिकोनाजोल का आप स्प्रे कर सकते हैं। तो इस हिसाब से दोस्तों रोग आने के हिसाब से, बीमारी के हिसाब से यदि आप स्प्रे शेड्यूल चलाते हैं तो बेहतरीन आपको लाभ मिलेगा। इस हिसाब से भी आप स्प्रे कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो दोस्तों दिनों के हिसाब से भी दोस्तों आप स्प्रे शेड्यूल चला सकते हैं। फर्स्ट स्प्रे 40 से 50 दिन के आसपास की फसल होती है। कार्टॉप हाइड्रोक्लोराइड 50% एस पी फॉर्म में जो आता है इंसेक्टिसाइड आपको दोस्तों लेना है 30 ग्राम और पीआई की ओसिन 10 ग्राम लेना है। इसके अलावा बायर कंपनी की नेटिवो दोस्तों आपको लेना है, जो नेटिवो फंगिसाइड आती है 10 से 15 ग्राम 15 लीटर पानी घोल करके स्प्रे आपको कर देना है। सेकंड स्प्रे पैंसठ से 70 दिन के आसपास की फसल होती है तो डूपोंट की पेक्सालोन नौ दशमलव चार एम एल अदामा की ब्लास्टोगन 15 ग्राम लेना है। इसके अलावा B A S F company की एडेक्सार 30 एम एल लेना है। 15 लीटर पानी घोल करके स्प्रे कर देना चाहिए। यदि दोस्तों धान की फसल पर यदि आप इन दो कॉम्बिनेशन को स्प्रे करते हैं तो चाहे शीत ब्लाइट हो, बी एल बी बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट हो, ब्लास्ट हो, BPH हो या फिर कोई भी हरा माहू, भूरा माहू हो, तो कंट्रोल करने के लिए यदि दोस्तों आप इन कॉम्बिनेशन को स्प्रे करते हैं तो बेहतरीन तरीके से आपको कंट्रोल मिलने वाला है। तो इस हिसाब से आवश्यकता अनुसार स्प्रे शेड्यूल चलाइए। हो सकता है बासमती धानों पर तीन स्प्रे भी करना पड़ सकते हैं। तो यदि बासमती धान में कोई फंगस का प्रकोप है, कोई बीमारी का प्रकोप है, तो आवश्यकता अनुसार दोस्तों आप स्प्रे शेड्यूल चला सकते हैं। अब बात करते हैं फर्टिगेशन शेड्यूल यानी खाद का शेड्यूल। तो धान की फसल पर ध्यान रखिए, पचपन साठ दिन बाद आपको नाइट्रोजन यूरिया का इस्तेमाल नहीं करना है। जो भी खादों का आपको इस्तेमाल करना है वो आपकी फसल लगभग दोस्तों तीस चालीस दिन पचास दिन के अंदर अंदर ही फर्टिगेशन शेड्यूल को चला लेना चाहिए। तो कैसा फर्टिगेशन शेड्यूल चलाना, फर्स्ट खाद में कौन सी खादों का कॉम्बिनेशन देना है, सेकंड खाद और थर्ड खाद, जो भी खाद का शेड्यूल है उसके बारे में हम डिटेल से समझते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं फर्स्ट खाद के ऊपर। दोस्तों बात करते हैं तो जो फर्स्ट खाद है ट्रांसप्लांट्स हैं। जब हमारी फसल 12 से 15 दिन की होती है तो यूरिया 35 किलो जिंक सल्फेट जो 33 परसेंट वाली आती है 5 किलोग्राम, सागरिका दानेदार सी वीड एक्सट्रैक्ट है 10 किलोग्राम, इन सभी को मिक्स करके प्रति एकड़ की दर से आपको इस्तेमाल करना चाहिए। सेकंड खाद के ऊपर दोस्तों बात करते हैं तो 30 दिन के आसपास की फसल होती है, 30-32 दिन के आसपास की फसल होती है, यूरिया 45 किलोग्राम, माइक्रो न्यूट्रिएंट fartilizer से 5 किलोग्राम से लेकर 10 किलोग्राम और ह्यूमिक एसिड जो ग्रेन्यूल्स फॉर्म वाला आता है 10 किलोग्राम लेना है। और जानकारी प्रति एकड़ की दर शेयर कर रहे हैं, एक एकड़ में जड़ों के पास देकर आपको सिंचाई करना चाहिए या फिर पर्याप्त मात्रा पर नमी है तो फिर सिंचाई करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। इसके अलावा थर्ड खाद के ऊपर दोस्तों बात करते हैं तो 45 से 50 दिन के आसपास की फसल होती है, यूरिया 40 किलोग्राम, सल्फर 90 परसेंट वाली जो आती है 3 किलोग्राम और बोरॉन 1 किलोग्राम, इन तीनों को मिक्स करके प्रति एकड़ जड़ों के पास देकर सिंचाई करना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों लाइफ साइकिल के ऊपर दोस्तों बात करते हैं तो धान की वैरायटी पर काफ़ी ज़्यादा डिपेंड रहती है कि कौन सी किस्में कितने दिन में तैयार हो गई। यदि आप हाइब्रिड वैरायटी को लगा रहे हैं और अर्ली हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हो जाती है, जल्दी तैयार होने वाली किस्मों को आप लगाते हैं तो नब्बे पंचानवे दिन में भी ऐसी वैरायटी हैं जो पंचानवे दिन में तीन महीने में तैयार हो जाती हैं। वहीं कुछ ऐसी वैरायटी हैं जो बासमती वैरायटी हैं वो 140 से 150 दिन का समय बड़े आराम से लग जाता है। कुछ कुछ वैरायटी पर 155 160 दिन का समय तक लग जाता है। प्रोडक्शन के ऊपर अगर बात करें तो धान का जो उत्पादन है वो वैरायटी पर, भूमि पर, जलवायु पर काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है। जिस वैरायटी को आप एमपी में लगा रहे हैं उसी किस्म को यदि आप पंजाब हरियाणा में लगाई जाए उस किस्म को तो उत्पादन में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस आएगा। तो यदि उत्पादन के ऊपर अगर हम बात करें तो एक एकड़ में आप 30 क्विंटल से लेकर 38 क्विंटल तक पैदावार निकाल सकते हैं। कुछ इलाकों पर भूमि हल्की भूमि है, कमज़ोर भूमि है, तो पैदावार घट सकती है और बहुत ज़्यादा भी घट सकती है। लेकिन यदि आप व्यवस्थित तरीके से, वैज्ञानिक तरीके से आवश्यकता अनुसार खाद दवाइयों की मात्रा को देते हैं, संतुलित उर्वरक खाद का इस्तेमाल करते हैं, तो पैदावार बढ़ने वाली है नॉर्मल तरीके की तुलना पर। लागत के ऊपर बात करें तो एक एकड़ में अठारह हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास लागत लगेगी कम से कम। बाजार भाव 2000 से बाईस सौ रुपये प्रति क्विंटल। और जब रेट अच्छे हों, बाजार भाव बढ़िया हों, तब आपको धान की बिक्री करना चाहिए। मुनाफा के ऊपर दोस्तों बात करते हैं तो 35 क्विंटल पैदावार मान लेते हैं, 2000 का रेट ले लेते हैं तो 70,000 मुनाफा, 25,000 लागत घटा देंगे तो 45,000 रुपये के आसपास एक एकड़ से नेट प्रॉफिट शुद्ध आमदनी हुई। तो इस हिसाब से धान की खेती आप कर सकते हैं। धान की खेती पर कौन सी बीमारी आ सकती है, उनका इलाज, खाद दवाइयों की संतुलित मात्रा, खरपतवार को कंट्रोल करने के लिए खरपतवार नाशक की जानकारी, प्लांटेशन कैसे करना है और प्लांटेशन पौध रोपण आपको किस प्रकार किस विधि से करना है, इसके बारे में जानकारी तो शेयर की दोस्तों। यदि आप एडवांस जानकारी चाहते हैं कि कैसे आप मशीनरी विधि से धान की खेती कर सकते हैं, कैसे मशीनरी विधि से जो कि आप वीडियो पर देख रहे हैं कुछ इस प्रकार नर्सरी तैयार की जाती मशीनों की मदद से, तो उसकी जानकारी भी चैनल पर बहुत जल्द वीडियो आ जाएगी। तो आज की इस वीडियो के माध्यम से हमने rice farming यानी चावल की खेती, धान की खेती कैसे आप कर सकते हैं, संपूर्ण जानकारी डिटेल में शेयर करी। यदि आपको यह वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।